आज यहाँ पे Haryana के कोने-कोने से आए हुए आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं और सभी ऑफिस बेयरर्स को, पदाधिकारियों को मैं स्वागत करता हूं, नमन करता हूं और सबको शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, अभी दो महीने पहले मिले थे हम लोग, जब हमने Haryana के कोने-कोने से आए हुए ग्यारह सौ पदाधिकारियों को शपथ दिलाई थी। दो महीने के अंदर आज ग्यारह हजार दस गुना पदाधिकारियों को शपथ दिलाई जा रही है। इसमें छह हजार दो सौ सैंतीस गांव और सोलह सौ सत्रह वार्ड, लगभग अठहत्तर सौ यूनिट हो गए। हर गांव और हर वार्ड से आज एक-एक पदाधिकारी आया है। तो आप सोच सकते हो, आम आदमी पार्टी का संगठन Haryana के हर गांव में पहुंच चुका है और हर वार्ड में पहुंच चुका है। <coughs> केवल यही नहीं, हर गांव में और हर वार्ड में बीस-बीस लोगों की कमेटी बन चुकी है। अगले एक महीने के अंदर इन सारी कमेटियों की ट्रेनिंग होगी, गांव-गांव में पद-, बदलाव यात्रा निकलेगी, पूरे Haryana में बदलाव यात्रा निकलेगी। और एक सवा महीने के बाद ये जो बीस-बीस लोगों की कमेटी बनी है, ये जितने पदा, ये भी पदाधिकारी हैं, इन सारे पदाधिकारियों की लगभग सवा लाख पदाधिकारियों की दिसंबर के महीने में शपथ ग्रहण करवाया जाएगा। जिस पार्टी के इतने पदाधिकारी हों, क्या उस पार्टी को कोई हरा सकता है? आज मैं भाई साहब चैलेंज के साथ कह सकता हूं, कांग्रेस के पास भी इतना बड़ा संगठन नहीं है जितना आज आम आदमी पार्टी के पास है। बीजेपी के पास भी इतना बड़ा संगठन नहीं है जितना आम आदमी पार्टी के पास है। इतना बड़ा तो छोड़ो, मुझे लगता है इसका दसवां हिस्सा भी नहीं है उनके पास जितना आज आम आदमी पार्टी का संगठन तैयार हो चुका है। और संगठन हवा में नहीं बनता, संगठन में हड्डी होती है, खून होता है। संगठन तब बनता है जब लोगों को उस संगठन से, उस पार्टी से उम्मीद होती है। आज अगर कांग्रेसी या आज अगर भाजपा वाले गांव-गांव में जाएं और कहें हम संगठन बनाना चाहते हैं, जुड़ो हमारे साथ, कोई नहीं जुड़ने वाला। आज जब आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता घर घर में जाता है तो हर घर का बच्चा बच्चा कहता है मैं भी जुड़ूंगा, मैं भी जुड़ूंगा, मैं भी जुड़ूंगा। क्यों? आम आदमी पार्टी से उम्मीद है लोगों को। मैं डॉक्टर संदीप पाठक से बात कर रहा था। डॉक्टर संदीप पाठक हमारे पार्टी के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री हैं और जिस तरह से वो जमीन पे काम करते हैं संगठन बनाने का, ये भी एक कला है संगठन बनाना। तो मैं उनसे पूछ रहा था Haryana का क्या माहौल है। वो कहते हैं भाई साहब मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा, लेकिन जो माहौल पंजाब में चुनाव के दिनों में था, बोले जी आज Haryana के अंदर उससे दस गुना ज्यादा माहौल है जितना पंजाब के अंदर था। और मैं डॉक्टर संदीप पाठक की असेसमेंट का की इज्जत करता हूं क्योंकि ये जमीन पे रह के काम करते हैं। तो आज पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं स्टेटमेंट देना चाहता हूं, दिल्ली के लोगों ने मिलकर पहली आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली में बनाई थी। पंजाब के लोगों ने मिलकर दूसरी आम आदमी पार्टी की सरकार पंजाब में बनाई थी। 2024 के अंदर Haryana के लोग मिलकर Haryana के अंदर तीसरी आम आदमी पार्टी की सरकार बनाने जा रहे हैं। नोट कर लेना मेरी ये बात आज। हमारी पार्टी छोटी सी पार्टी है, अभी बनी है, ग्यारह साल हुए हैं। ग्यारह साल कुछ भी नहीं होते। ग्यारह साल तो भाई साहब कितने लोगों से मैं मिलता हूं, एक एमएलए बनने के अंदर चप्पल घिस जाती है, जूते घिस जाते हैं, पूरी जिंदगी बीत जाती है, तब बड़ी मुश्किल से कोई एमएलए बनता है। ये तो पुराने जमाने में, पुराने जन्म में कोई पुण्य किए होंगे हम लोगों ने कि ग्यारह साल के अंदर इस देश के लोगों ने इतनी प्यार दिया, इतना विश्वास किया, इतनी मोहब्बत दी हम लोगों को। मात्र ग्यारह साल में इस छोटी सी पार्टी की दो राज्यों के अंदर सरकार बन गई। गुजरात में पांच एमएलए आ गए, गोवा में दो एमएलए आ गए, राज्यसभा में 10 एमपी आ गए, लोकसभा में एक एमपी आ गया और राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल गया। ये छोटी पार्टी नहीं, छोटी बात नहीं। आज पूरे देश में तीसरे नंबर पे तीसरी बड़ी पार्टी, मात्र 11 साल में तीसरी बड़ी पार्टी आम आदमी पार्टी बन गई है बीजेपी और कांग्रेस के बाद। <coughs> मोदी जी इसी बात से घबराते हैं, मोदी जी इसी बात से घबराते हैं कि जितनी स्पीड से ये आम आदमी पार्टी चल रही है, अगर ये इसी स्पीड से चलती रही तो एक दिन इन सारी दूसरी पार्टियों का सुपड़ा साफ कर।
Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleem Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now.